नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में मैं करने वाला हूँ va tech wabag limited share का टेक्निकल एनालिसिस और हम देखेंगे कि इस शेयर में एक धमाकेदार तेज़ी कब आएगी, इस स्टॉक में हमारे बेस्ट बाइंग लेवल्स कौन से रहेंगे और अंत में हम डिस्कस करेंगे कि इस शेयर में हमारे शॉर्ट टर्म टारगेट्स क्या रह सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले अगर बात आती है इस शेयर में रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पर आप देखो दो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल्स हैं। जो सबसे पहला इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है इस शेयर में वो है ये वाला लेवल। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो 344.55 रुपीस का लेवल एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है va tech wabag के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हो इस शेयर ने इसी लेवल पर मल्टी टाइम रेजिस्टेंस फेस किया है और दोस्तों अभी ये शेयर हमें एक रेंज में फंसता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर ये रेजिस्टेंस अगर ये शेयर ब्रेक कर देता है तो एक अच्छी तेज़ी आ सकती है। उसके बाद का जो दूसरा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है वो है ये वाला लेवल, यहाँ पर 361.30 का लेवल। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि यहाँ पर आप देखो पहले इस शेयर ने इस लेवल पर सपोर्ट लिया था, जैसे ही सपोर्ट तोड़ दिया उसके बाद एक बड़ी गिरावट आ गई। गिरावट के बाद जब तेजी आई तभी इस शेयर ने इसी लेवल पर रेजिस्टेंस फेस किया। तो अगर ये शेयर पहले तो 344 का रेजिस्टेंस ब्रेक करेगा तो उसके बाद का जो अगला रेजिस्टेंस है वो है 361 का लेवल। अगर बात आती है सपोर्ट की तो दोस्तों यहाँ पर भी अभी दो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स है। जैसे कि मैंने आपको पहले कहा कि ये शेयर एक रेंज में फंसा हुआ है तो रेजिस्टेंस तो हो गया 344 का लेवल, पर जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है इस शेयर में वो है 330.50 का लेवल। अभी दोस्तों यहाँ पर ये रेजिस्टेंस ये सपोर्ट, अगर ये शेयर रेजिस्टेंस ब्रेक करता है तो तेजी आएगी, पर अगर इस शेयर ने सपोर्ट तोड़ दिया तो गिरावट आ सकती है। तो जो अगला इंपॉर्टेंट सपोर्ट है वो है 311 का लेवल, ये वाला लेवल। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा है क्योंकि दोस्तों आप देखो इस शेयर में हमें लगातार एक डाउन ट्रेंड देखने को मिला था, पर जैसे ही शेयर का प्राइस इस रेजिस्ट इस सपोर्ट के इधर पहुंचा उसके बाद इस शेयर में हमें एक अच्छी उछाल देखने को मिली थी। अगर बात आती है इस शेयर में टेक्निकल इंडिकेटर्स की, तो मैं यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स को लगा चुके हैं। जो सबसे पहला इंडिकेटर है वो है एमएसीडी इंडिकेटर और दूसरा इंडिकेटर है आरएसआई। तो दोस्तों यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो कि एमएसीडी में हमें कई दिनों से कोई बहुत बड़े पॉजिटिव हिस्टोग्राम या आपको बहुत बड़े नेगेटिव हिस्टोग्राम जनरेट होते हुए नहीं दिखाई दे रहे हैं। एमएसीडी यहाँ पर ऑलमोस्ट फ्लैट चल रहा है, तो हम कह सकते हैं एमएसीडी होल्ड का सिग्नल दे रहा है। और अगर बात आती है आरएसआई की, तो आप देखो कि आरएसआई अभी 50 के नीचे है, तो हम कह सकते हैं आरएसआई थोड़ा बहुत बेरिश दिखाई दे रहा है। अगर बात आती है इस शेयर में खरीदारी करने की, तो यहाँ पर एक सिंपल लॉजिक है। अगर ये शेयर अपना रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दे देगा 344.55 का लेवल, तो मैं इस शेयर में एंट्री ले लूँगा। मेरा जो सबसे पहला टारगेट रहेगा वो रहेगा 361 का लेवल। दूसरा टारगेट यहाँ पर मेरा रहने वाला है फोर हंड्रेड रुपीज़ का लेवल। दोस्तों अगर ये शेयर 400 के ऊपर जाएगा तो उसके बाद ये शेयर 450 तक के टारगेट्स अचीव करेगा शॉर्ट टर्म में। अगर बात आती है स्टॉप लॉस की तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपके पास कोई भी होल्डिंग है तो 330 का स्टॉप लॉस क्लोजिंग बेसिस पे लगा सकते हो। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है क्योंकि ये वीडियो एक एजुकेशनल वीडियो है। धन्यवाद।